भारतवर्ष अपनी प्राचीन सभ्यता और महान मंदिरों से प्रसिद्ध है। हर मंदिर अपने आप में एक रहस्य और अचंभित कर देने वाली कलाकृतियों से हमें हर वक्त चौंकाती है। लेकिन एक ऐसा मंदिर भी है जहां 1538 से आज तक खून के ऐसे निशान पाए जाते हैं जो कभी सूखे ही नहीं। ब्रिटिश सरकार से लेकर आज तक इस राज का कोई पता नहीं कर पाया। और दोस्तों, बात यहीं तक नहीं रुकती, बल्कि इस मंदिर में हवा में झूलते पिलर्स भी हैं। रामायण में जटायु के आखिरी वक्त में प्यास बुझाने वाली चमत्कारी पानी का स्रोत जो कभी सूखता भी नहीं, वो भी है। हर कोने से अपनी ओर निहारती हुई कलाकृतियां हैं। ऐसे चौंका देने वाले रहस्य इस मंदिर में एक पहेली बनी हुई है जो हर किसी के लिए आश्चर्य का कारण है। हम बात कर रहे हैं लेपाक्षी मंदिर की। हेलो दोस्तों, मैं Abhay Chaurasiya, change your luck, zero से हीरो तक में आपका स्वागत है। यह मंदिर आंध्र प्रदेश के अनंतपुर जिले में है। इस मंदिर को hanging pillars temple के नाम से भी जाना जाता है। इस मंदिर में कुल 17 खंभे हैं, जिनमें से एक खंभा जमीन से जुड़ा हुआ नहीं है। यह रहस्यमय तरीके से हवा में लटका हुआ है। यह एक स्तंभ जमीन से आधे इंच ऊपर लटकता है और मान्यता है कि जो भी इस खाली स्तंभ के नीचे कोई वस्तु मुख्यतः कपड़े को निकाले तो उसका पूरा जीवन संपन्न हो जाता है। इस मंदिर को 16वीं शताब्दी में राजा अचित देव राय के खजांची वीरूपन्ना और उनके भाई वीर अन्ना ने बनवाया था। इस मंदिर में इष्ट देव भगवान शिव के क्रूर रूप veerabhadra हैं। इसके अलावा यहाँ भगवान शिव के अन्य रूप भी हैं, जैसे कि अर्धनारीश्वर, कंकाल मूर्ति, दक्षिणामूर्ति और त्रिपुरातकेश्वर भी मौजूद है। यहाँ विराजमान माता को भद्रकाली माता भी कहा जाता है। इस मंदिर में कई रहस्य ऐसे हैं जो भारत सरकार और ब्रिटिश सरकार दोनों को ही अचंभे में डाल चुका है। एक ऐसा ही रहस्य आज हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। मंदिर के कल्याण मंडप पर खून के ऐसे निशान हैं जो चाहे बारिश हो या धूप, हमेशा एक जैसा ही रहता है। इसका रंग भी 1538 से लेकर आज तक ऐसा ही बना हुआ है। दरअसल मंदिर के निर्माण के समय वीरूपन्ना जो राजा के खजांची थे और मंदिर के निर्माण का पूरा काम देखते थे, उनके शत्रु राजा अचित देवराय को भड़काते हैं कि वीरूपन्ना राव खजाने का दुरुपयोग कर रहा है, यह कल्याण मंडपम बनाने के लिए ज्यादा पैसे खर्च कर रहे हैं। इस बात से राजा क्रोधित हो जाते हैं और दंड में राजा ने वीरूपन्ना के दोनों आंखों को निकालने का आदेश देते हैं। मान्यता है कि दीवारों पर लगे खून के निशान इसी बात का सबूत देते हैं। ब्रिटिश सरकार के अधिकारियों ने भी सन 1902 में इन निशानों के डीएनए टेस्ट ब्रिटेन में करवाए थे।
और जिसमें उन्हें भी यह पुष्टि हो गई यह मानव खून के निशान है। कितने आश्चर्य की बात है कि जो घटना 1538 में घटी थी उसके निशान आज तक ताजा है। यह वीरूपन्ना की भक्ति और उस जमाने के महान पुरुषों की गाथा का बयान करती है। मंदिर में ऐसे कई दीवारें हैं जहां गौर से देखा जाए तो हर कलाकृति किसी भी दिशा से आप देखें तो वह आपकी ओर निहारती हुई दिखती है। यह कला है या फिर चमत्कार, इसका पता आज तक किसी ने नहीं लगा पाया। लेकिन यह चीज जो हम सबको सर झुकाने पर मजबूर करती है वो है इस मंदिर के शिल्प कला और आर्किटेक्चर। रामायण में भी इस स्थान का विशेष महत्व है। माना जाता है कि ये वही स्थान है जहां जटायु ने रावण, जो मां सीता का अपहरण करके ले जाता है, रावण से युद्ध करके जटायु जख्मी हालत में गिर पड़ते हैं और प्राण त्यागने से पहले भगवान राम को मां सीता का पता बताते हैं, क्योंकि भगवान राम ने आते ही जटायु को जख्मी हालत में देखा। उन्होंने लेपाक्षी यानी उठो पक्षी कहकर उठाते हैं। इसी कारण इस स्थान का नाम लेपाक्षी पड़ गया। यहाँ एक बहुत बड़ा पैर का निशान भी है जिसे मां सीता के पैरों का निशान कहा जाता है। इस पैर के निशान से हमेशा ठंडे और शीतल जल बहता रहता है और हर वक्त, चाहे वो बारिश का मौसम हो या फिर सूखा हो, कोई भी सीजन हो, इस पैर के निशान से पानी हमेशा बहता है। इस मंदिर को जितना अन्वेषण किया जाए उतना ही चौंका देता है। हमारे देश के इस महान मंदिर, उसकी कलाकृतियों और चमत्कार को देखने के लिए देश और दुनिया भर के सैलानियों का भीड़ हमेशा रहता है। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। और भविष्य में ऐसे ही रोचक जानकारियों के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो मिलते हैं आने वाले नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।